कच्चे lahasun ke fayde। अगर आप जाड़े या ठंड में कच्चा लहसुन खाते हैं तो अनजाने में ही कई बीमारियों का एक साथ इलाज कर देते हैं। कच्चा लहसुन खाने से एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर, विटामिन मिलते हैं, जिससे डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल और हाई बीपी जैसे रोग खत्म हो जाते हैं। लहसुन एक औषधीय खाद्य पदार्थ है जो शरीर के कई रोगों को नाश करता है, लेकिन जब आप जाड़े में इसका कच्चा सेवन करते हैं तो अनजाने में ही शरीर के सभी रोगों दूर हो जाते हैं। कच्चा लहसुन खाने के इन फायदों के बारे में देश के जाने माने आयुर्वेदिक एक्सपर्ट डॉक्टर अबरार मुल्तानी ने जानकारी दी है। कच्चा लहसुन खाने का तरीका। ठंड में लहसुन के फायदे पाने के लिए आपको इसे खाली पेट खाना चाहिए। डॉक्टर अबरार मुल्तानी ने बताया कि खाली पेट लहसुन की दो कली छीलकर चबाएं। इसके साथ एक गिलास गुनगुना पानी भी पी सकते हैं। आयुर्वेद के मुताबिक कच्चा लहसुन खाने के तीस मिनट बाद तक आपको किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना है। कच्चा लहसुन खाने के फ़ायदे। नंबर एक, ठंड में नहीं होता जुकाम। कच्चा लहसुन खाने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जुकाम की बीमारी में मिलता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी बूस्ट रहती है उन्हें सर्दी जुकाम जैसे आम संक्रमण परेशान नहीं कर पाते। एक स्टडी के मुताबिक लहसुन का सेवन करने से आपके बीमार पड़ने का खतरा लगभग इकसठ प्रतिशत तक कम हो जाता है। नंबर दो, कोलेस्ट्रॉल और हाई ब्लड प्रेशर। नसों में गंदा कोलेस्ट्रॉल जम जाने से रक्तचाप उच्च हो जाता है। दोनों ही समस्याएं दिल की बीमारी का खतरा बढ़ा देती हैं। ऐसे में आयुर्वेद कहता है कि हाई कोलेस्ट्रॉल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज कच्चा लहसुन खाकर इसे कुछ हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर थ्री, अल्जाइमर और डिमेंशिया। फ्री रेडिकल्स के कारण होने वाला ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस आपके दिमाग की उम्र बढ़ा देता है, जिसके कारण अल्जाइमर और डिमेंशिया जैसी दिमागी बीमारी हो सकती है। लेकिन कच्चे लहसुन में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का नुकसान कर देते हैं। पॉइंट नंबर थ्री, थकावट व कमजोरी के लिए। एक्सपर्ट कच्चे लहसुन का सेवन एथलीट और स्पोर्ट्स प्लेयर के लिए काफ़ी अच्छा मानते हैं, क्योंकि कई रिसर्च में इसे एथलीट परफॉर्मेंस को बढ़ावा देने वाला पाया गया है। लहसुन खाने से आपको रोज़ाना होने वाली थकावट व कमजोरी से छुटकारा मिलता है। पॉइंट नंबर फोर, हड्डियां रहती हैं मोटी।
उम्र बढ़ने के साथ हड्डियों की मोटाई कम होने लगती है और वे कमज़ोर हो जाती हैं। आयुर्वेद में कच्चे लहसुन का सेवन हड्डियों की मजबूती के लिए फ़ायदेमंद माना गया है। लहसुन खाने से महिलाओं में एस्ट्रोजन हार्मोन में इजाफा होता है, जो हड्डियों की मजबूती में महत्वपूर्ण पाया गया है। पॉइंट नंबर फाइव, डिटॉक्स करने वाला फूड। लेड जैसे मेटल शारीरिक अंगों के लिए खतरनाक होते हैं। यह शरीर में जहर बना देते हैं जिसे टॉक्सिन्स कहा जाता है। लेकिन कच्चे लहसुन में मौजूद सल्फर कंपाउंड इन मेटल्स से होने वाले डैमेज को कम करता है और शरीर को डिटॉक्स करता है। पॉइंट नंबर सिक्स, जोड़ों या मांसपेशियों में दर्द। अगर आपको बार बार जोड़ों में दर्द या मसल्स में दर्द होता है तो यह शरीर में बढ़ रही इन्फ्लेमेशन का लक्षण होता है। लेकिन कच्चे लहसुन में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूजन को खत्म करके दर्द से राहत देते हैं। वहीं जाड़े में ठंड को दूर रखने के लिए भी लहसुन फायदेमंद होता है। यह वीडियो केवल सामान्य जानकारी के लिए है। आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।